हेलो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बेटर होंगे। मैं हूं अर्चित और एक बार फिर से तहे दिल से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार में स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोग खुश होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम कवर करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके सीटेट के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। आपकी आगामी शिफ्टों में किन टॉपिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, इन सभी टॉपिक्स को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। हम इस वीडियो में कवर करेंगे टोटल टेन क्वेश्चन जो कि आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से यही कहना चाहेंगे, गुजारिश करना चाहेंगे कि अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट ऑन कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले और वो भी फ्री में पहुँच सके। अगर वीडियो पसंद आए, हमारी मेहनत अच्छी लगे, अगर आपके फ़ायदेमंद, आपके लिए फ़ायदेमंद हो ये वीडियो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, दूसरे लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाने का प्रयास कीजिएगा ताकि जिन लोगों का आने वाले सप्ताह में एग्जाम होना बाकी है उन लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल साबित हो सके, वो लोग भी इन क्वेश्चन को पढ़ सकें। निश्चित तौर पर मुझे पता है, निश्चित तौर पर ये क्वेश्चन आने वाले सप्ताह में इनसे हमें एक या दो क्वेश्चन देखने को निश्चित तौर पर मिलेंगे। अगर क्वेश्चन देखने को नहीं मिलते हैं तो उन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन बिल्कुल हमें पेपर में देखने को मिलेंगे जिन टॉपिक्स को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आपसे यही कहना चाहते हैं कि आप वीडियो को पूरा देखिएगा और अंत तक जरूर देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए आपका समय खराब ना करते हुए देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये है कि ब्रेड, अनाज, चावल और पास्ता समूह किसका अच्छा स्रोत होते हैं। तो आपको बताना है इनमें से ब्रेड, अनाज, चावल और पास्ता में जो है क्या पाया जाता है या जी इससे हमें क्या प्राप्त होता है। ऑप्शन ए दे रखा है विटामिन, ऑप्शन दे रखा है कैल्शियम, ऑप्शन सी कार्बोहाइड्रेट एवं option number D vitamin D. तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कार्बोहाइड्रेट। तो आपको पता होना चाहिए कि ब्रेड, अनाज, चावल और जो पास्ता समूह होते हैं वो कार्बोहाइड्रेट का स्रोत होते हैं। और ठीक है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है बेरी बेरी नामक रोग निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से होता है। ठीक है, आप ऑप्शन पढ़ लीजिए। ऑप्शन ए दे रखा है vitamin B two, option number B vitamin B three, option number D vitamin B बारह और एवं ऑप्शन नंबर डी विटामिन वन, ठीक है बी वन। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर है जो हो जाएगा option number A D vitamin B one. और विटामिन बी वन की कमी से जो है बेरी बेरी रोग हो जाता है। विटामिन ए की कमी से बात कर लेते हैं तो विटामिन ए से जो है रतौंधी नामक रोग हो जाता है अगर विटामिन ए की कमी से, ठीक है। और विटामिन बी की कमी से जो है बेरी बेरी रोग हो जाता है। और बी में भी पूछ लेता है तो बी वन कॉम्प्लेक्स जो इसका राइट आंसर होने वाला है। विटामिन बी बारह की बात कर लेते हैं तो इसका रासायनिक नाम होता है जो होता है साइ-, साइनोकोबालामिन, ठीक है। आप, आपको ये भी याद रखना है, साइनोकोबालामिन जो है इसका रासायनिक नाम होता है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा परजीवी पौधा होता है? परजीवी की बात की बात करते हैं, परजीवी पौधे होते क्या हैं? ऐसे पौधे जो होते हैं जो दूसरे पौधों से जो अपना भोजन प्राप्त करते हैं और उन पर जो है निर्भर रहते हैं, तो परजीवी पौधे कहलाते हैं। इस प्रकार परजीवी जीव भी होते हैं। परजीवी जीव क्या होते हैं? जो दूसरे जीवों पर निर्भर रहते हैं और अपना भोजन उन्हीं से प्राप्त करते हैं, परजीवी जीव कहलाते हैं। इसी प्रकार परजीवी पौधे होते हैं जो दूसरे पौधों पर निर्भर रहते हैं और अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो इसमें ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन ए दे रखा है मनी प्लांट, ऑप्शन बी अमरबेल, ऑप्शन सी अंगूर एवं ऑप्शन नंबर डी पीपल। तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अमरबेल। हाँ दोस्तों, अमरबेल की बात कर लेते हैं तो अमरबेल एक परजीवी पौधा होता है। ये क्या होता है? ये पेड़ पौधों पर जो है जब होता है तो पेड़ पौधों से जो अपना भोजन प्राप्त कर लेता है और जिस पेड़ पर ये रहता है उस उस पेड़ को ये सुखा देता है पूरी तरीका से, यानी कि वो पेड़ या पौधा पूरी तरीका से बर्बाद हो जाता है। तो इसका अमरबेल राइट आंसर होने वाला है। अमरबेल जो है एक परजीवी पौधा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। अगला क्वेश्चन है आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर है कि रेशम कीट के पालन के लिए निम्नलिखित में से किस पौधे का उपयोग नहीं किया जाता है। तो हम बता दें कि रेशम रेशम कीट जो पालन किया जाता है उसके लिए पौधों की ज़रूरत होती है। पौधों पर ही जो है रेशम कीट पालन किया जाता है। और रेशम कीट पालन को जो है किस नाम से जाना जाता है वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन ए पढ़ लीजिए, पौधे का नाम दे रखा है सागौन, option number B castor, option C सहतूत एवं ऑप्शन नंबर डी ओक। तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सागौन। जी हाँ दोस्तों, सागौन के पेड़ पर जो है रेशम कीट पालन नहीं किया जाता है। बाकी कैस्टर के पौधे पर, सहतूत के पेड़ पौधे पर या ओक के पौधे पर जो है कि रेशम कीट पालन किया जाता है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना होगा। तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सागौन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। आगे क्वेश्चन लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से किसे हमारे देश में आने वाले व्यापारी दक्षिण अमेरिका से हमारे देश में लाए थे? तो ऑप्शन नंबर ए दे रखा है मिर्च, ऑप्शन बी भिंडी, ऑप्शन सी पत्ता गोभी एवं ऑप्शन नंबर डी फूल गोभी। तो हमें बताना है कि व्यापारी जो आए थे हमारे इसमें वो दक्षिण अमेरिका से आए थे और हमारे देश में वो क्या लेकर आए थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मिर्च। हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए मिर्च is the correct answer. मिर्च में मिर्च का राइट आंसर है क्योंकि दक्षिण अमेरिका से जो हमारे देश में विदेशी आए थे वो हमारे देश में जो है मिर्च लेकर आए थे। अब भिंडी की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो भिंडी जो है ये भी हमारे यहाँ नहीं थी, ये भी हमारे यहाँ दूसरे कंट्री से आई थी। अब भिंडी की बात कर लें तो भिंडी जो है ये अफ्रीका से हमारे देश में आई गई थी, ठीक है। अफ्रीका से जो हमारे देश में लाई गई थी और इसलिए तब से ये हमारे यहाँ पर फेमस हो गई, अफ्रीका से जो आई थी भिंडी। पत्ता गोभी और फूल गोभी की बात कर लें तो ये कहीं से नहीं आई, ये पहले से ही हमारे कंट्री यानी कि इंडिया में पाई जाती थी, ठीक है। मिर्च की बात कर लेते हैं तो ये दक्षिण अमेरिका से, और भिंडी की बात कर लेते हैं तो जो है अफ्रीका से जो है हमारे कंट्री में आई थी, ठीक है। आपने याद रखना है ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन लिखा हुआ है मणिपुर का, मणिपुर का जो है लोक नृत्य क्या है?
अब दोस्तों ये ऑप्शन पर डिपेंड करता है कि ऑप्शन में दे क्या रखा है, ठीक है। घूमर की बात कर लेते हैं तो दोस्तों ये राजस्थान का जो है लोक नृत्य होता है, ठीक है। कालबेलिया की बात कर लें, ये भी एक राजस्थान का डांस होता है, ठीक है। यक्षगान की बात करें तो जो है कर्नाटक का जो है ये फेमस डांस है, कर्नाटक का यक्षगान। अब ऑप्शन नंबर डी बचता है रासलीला, तो रासलीला जो इसका राइट आंसर हो जाता हो जाएगा। तो मणिपुर का जो है लोक नृत्य है रासलीला। अब रासलीला के कंफ्यूज हो सकता है कि भाई उत्तर प्रदेश में भी जो है रासलीला, तो हाँ बिल्कुल सही बात है, उत्तर प्रदेश में भी जो है रासलीला फेमस है। अगर मणिपुर की जगह उत्तर प्रदेश भी पूछ सकता था तो, तो भी यहाँ पर रासलीला एकदम करेक्ट आंसर होने वाला था। तो यूपी नहीं है तो यहाँ पर मणिपुर पूछ लिया है, तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, कर्क रेखा को छोड़कर निम्नलिखित में से किस राज्य को छोड़कर जो है मतलब किस राज्य से नहीं गुजरती है और निम्नलिखित में से कहाँ से गुजरती है या नहीं गुजरती है, ठीक है। ऑप्शन पढ़िए, ऑप्शन ए दे रखा है Madhya Pradesh, option B Paschim Bengal, option C Nagaland एवं ऑप्शन नंबर डी झारखंड। तो कर्क रेखा की बात कर लेते हैं दोस्तों, जो जो हमारा इंडिया का जो मैप होता है कुछ इस प्रकार से होता है। तो जो है ये कर्क रेखा है हमारे एकदम कंट्री के मिड से गुजरती है और टोटल जो है आठ राज्यों से होकर गुजरती है। जैसे बात कर लेते हैं यहाँ पर कुल आठ राज्यों से जो होकर हमारे कंट्री में ये गुजरती है, एकदम मिड से गुजरती है। और बात कर लेते हैं जो कहाँ से नहीं गुजरती है, तो मध्य प्रदेश से जी हाँ गुजरती है, पश्चिम बंगाल से भी गुजरती है, झारखंड से नहीं गुजरती और, और झारखंड से गुजरती है लेकिन नागालैंड से नहीं गुजरती है। तो इसका करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नागालैंड से नहीं गुजरती। यही पूछा गया है कि किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है, तो नागालैंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और बात कर लेते हैं कर्क रेखा की, तो यह हमारे हमारे देश के जो है कुल आठ राज्यों से गुजरती है और और बीच में इसके देशों की बात कर ले तो कुल यह सत्रह देशों से जो है यह रेखा होकर गुजरती है। आपको ये भी फैक्ट याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में विद्यार्थियों को अवसर मिलता है, तो आपको बताना है कि विद्यार्थियों को जो है किसका अवसर मिलता है। ऑप्शन ए पढ़िए, परिभाषा सीखने का, ऑप्शन नंबर बी अवधारणाओं का कथन देने का, ऑप्शन सी वर्णन करने का एवं ऑप्शन नंबर डी प्रश्न पूछने का। अब दोस्तों कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो बिल्कुल नेगलेक्ट की तरह होते हैं, ये मतलब ये नेगेटिविटी को जो है दर्शाते हैं। तो परिभाषा जो इसका एकदम गलत आंसर हो जाएगा। परिभाषा या अवधारणा या वर्णन करना, ये सब जो है एकदम गलत ऑप्शन होने वाले हैं। ये सब नेगेटिविटी को जो है प्रदर्शित करते हैं, तीनों वर्ड हैं, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। और ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रश्न पूछने के लिए। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में विद्यार्थियों को जो है प्रश्न पूछने का अवसर मिलता है, आपको ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। ऑप्शन लिखा हुआ है, प्राथमिक स्तर पर ईवीएस की थीम आपस में संबद्ध एवं अंतः संबंधित है क्योंकि ऑप्शन ए है ईवीएस का विषय पर आधारित स्वरूप, ऑप्शन बी ईवीएस का अनुशासनीय स्वरूप, ऑप्शन सही और ईवीएस का एकल विषय स्वरूप एवं ऑप्शन नंबर डी ईवीएस का एकीकृत स्वरूप। तो ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाएगा, ईवीएस का विषय पर आधारित स्वरूप ये इसका गलत ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर बी दे रखा है ईवीएस का अनुशासनीय स्वरूप, ये भी यहाँ पर दोस्तों गलत आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी दे रखा था ईवीएस का एकल विषय समूह, ना नहीं दोस्तों एकल यहाँ पर नहीं होता है, ये भी गलत हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ईवीएस का एकीकृत समूह जो होता है इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। आखिरी क्वेश्चन आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन है नाग गुफन डिजाइन किस राज्य की चित्रकारी है? तो आपको ये बताना है कि नाग गुफन जो चित्र डिजाइन है वह किस राज्य में जो है चित्रकारी की जाती है। ऑप्शन ए पढ़िए, दे रखा है Maharashtra, option B Orissa, option C Andhra Pradesh एवं ऑप्शन नंबर डी कर्नाटक। तो नाग गुफन डिजाइन की बात कर लेते हैं दोस्तों, ये कि महाराष्ट्र की जो है चित्रकारी है, तो आपको ये याद रखना है। और भी महाराष्ट्र के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर जो यहाँ के लोगों को जो है सहजन के फूल, जो सहजन के फूल होते हैं दोस्तों, इनकी जो है सब्जी यहाँ के लोगों को बहुत पसंद है, तो यहाँ सहजन के फूल भी पूछ सकता है कहाँ के फेमस हैं, तो यहाँ महाराष्ट्र की जो है सहजन के फूल भी फेमस हैं। उड़ीसा की बात कर लेते हैं तो यहाँ की भी पेंटिंग जो है फेमस है और उड़ीसा के जो है फेस्टिवल ज़्यादा चर्चा में रहते हैं। नुआखाई है, रजपर्व उड़ीसा और नुआखाई ये भी दोनों फेस्टिवल जो है उड़ीसा में मनाए जाते हैं, ठीक है। आंध्र प्रदेश की बात कर लेते हैं दोस्तों को पोचमपल्ली आंध्र प्रदेश का जिला है पोचमपल्ली, ये बहुत ही फेमस है, क्वेश्चन पेपर में पूछ चुका है। पोचमपल्ली जो है किस राज्य में आता है, तो आंध्र प्रदेश इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। चुके हैं कर्नाटक का जो फेमस डांस है वो है यक्षगान। अभी ऊपर वाले ऑप्शन में हमने पहले इसको डिस्कस किया है, यक्षगान जो है कर्नाटक का एक डांस है, तो इसका करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option number D, option number A Maharashtra, Nag Gumphan design जो है महाराष्ट्र की, ठीक है। आपने ये ये क्वेश्चन याद रखना है। ये कुछ क्वेश्चन थे दोस्तों जो कि आपकी आगामी सीटेट परीक्षा के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर अगर आपके दस में से दसों क्वेश्चन है या दस में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, आप अपना स्कोर हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच, अपने भाइयों के बीच शेयर कीजिए और दूसरे लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाने का प्रयास कीजिए, ताकि जिन लोगों का भविष्य में एग्जाम होना बाकी है उनके लिए ये वीडियो हेल्पफुल साबित हो सके। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट ऑन कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारे आने वाले नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले और वो भी फ्री में पहुंच सके। अब अंत में दीजिए मुझे इजाज़त, फिर मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मस्त रहिए, यूं ही मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।